अर्थात मन को वश्मे करने के लिए उस पर दो तलवारों से प्रहार करना पड़ता है एक तलवार अभ्यास की है और दूसरी तलवार है वैराग्य की अभ्यास और वैराग्य हां की अभ्यास ओर वैराग्य कर देखो अर्जुन अभ्यासका अर्थ है निरंतर अभ्यास को एक काम पर लगा दो वह वहांसा भागेगा उसे पकल कर लाओ, वो फिर भागेगा, उसे फिर पकलो, ऐसा बार बार करना पड़ेगा जैसे घोड़े का नौजाच शिशु एक शन के लिए भी इस्तिर नहीं रहता, शन शन में इधर उधर फुदकता रहता है उसी प्रकार मन भी शन शन में इधर उधर फुदकता रहता है एक चंचल घोड़े की तरह मन भी बड़ा चंचल होता है और ऐसे चंचल मन को काबू करना उतना ही कठेन है जैसे किसी मुझो और घोड़े को काबू करना ऐसे घोड़े को काबू करने के लिए सवार जितना जोर लगाता है घोड़ा उतना ही विरोद करता है और बार बार सवार को ही गिरा देता है परंतु यदि सवार द्रण संकल्प हो तो अंद में वो सरकश घोड़े पर सवार हो जाता है बस फिर वही घोड़ा सवार के इशारे पर चलता है उसी प्रकार मन को भी नियंत्रण की रसी में बान कर बार बार अपने रास्ते पर लाया जाता है तो अंत में वह अपने स्वामी का कहना मानना शुरू कर देता है इसी को कहते हैं अभ्यास की तलवार चलाना जब अभ्यास की तलवार से ही मन ठीक रास्ते पर आ जाए फिर वह दूसरी वैरागी की तलवार की क्या आवशक्ता है उसकी आवश्यक्ता इसलिए है कि एक बार ठीक रास्ते पर आ जाने के बाद मन फिर से उल्टे रास्ते पर न चला जाए क्योंकि उल्टे रास्ते पर इंद्रियों के विशे उसे सदा ही आकर्शित करते रहेंगे मिथ्या भोग विलास और काम की तृष्णा उसे फिर अपनी और खीश सकती है इसलिए मन को ये समझने जरूरी है कि वो सारे विशे भोग मिथ्या है असार है योग माया के द्वारा उत्पन होने वाले मोह का भ्रम है मन जब इस सत्य को समझ लेगा तो उसे विश्यों से मोह नहीं रहेगा बलकि उससे वैराग्य हो जाएगा और यही वैराग्य की तलवार का काम है कि वो विश्यों के मोह को काट के मन को सन्यासी बना देती है